प्रवेश किया चिकित्सा छेत्र से उपस्थित मेरी डॉक्टर बेहने यहाँ पर उपस्थित मेरे भाईयों और बेहने बिना भाईयों के कोई काम नहीं कर पाती हैं और जब बेहने आगे बढ़ती हैं तो भाईयों उनको आगे बढ़ाने का काम करते हैं इसलिए मेरे अपने सभी भारती जंदा पार्टी के पदादिकारी और पार्शद दल के समस्त पार्शदों को मैं धल्नेवाद देती हूँ बेहनों हम सभी को 33 प्रतिशा तारक्षण मिला 21 सितंबर को जब ये राज्य सभा में पारित हुआ लोग सभा के बाद जब राज्य सभा में 21 तारिक को पारित हो गया तो ये बात साफ हो गई कि आने वाले 2029 से सभी बेहनों को विधान सभा और लोग सभा में 33 प्रतिशा तारक्षण सभी दल को देना पड़ेगा ये हमारी एक बहुत बड़ी जीत है और ये जीत का सहरा अगर किसी के सिर पर जाता है तो देश के प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी जी को जाता है इसलिए आज के कारिक्रम का नाम दिया गया नारी शक्ति वंदन सम्मेलन क्योंकि जो बिल पारित हुआ उसका नाम भी था नारी शक्ति वंदन अधीनियम इसलिए आज के सम्मेलन का नाम है नारी शक्ति वंदन सम्मेलन बेनों हम सब को एक नई ताकत मिली है बहुत बार लोग बहुत बार पूशते हैं कि बिना अरक्षण के भी हम लोग आगे बढ़ते हैं लेकिन मैं आपको याद दिलाना चाहती हूँ कि इस दुर्ग नगर में जब में महिला अरक्षण हुआ था महिला महापौर का चुनाव लड़ने के लिए आई थी महिला महापौर का चुनाव में ने महिला अरक्षण पर लड़ा था क्योंकि वह अरक्षण था इसलिए हमको आगे बढ़ने का उसर मिला महिलाओं को काम करने का उसर मिले तो महिलाएं बहुत कुछ कर सकती है लेकिन बात ही केवल आउसर की कई बार हम राजनीती में फंस जाते हैं और जब आप काम करने आगे बढ़ते हो तो बहुत बार हमारी योगिता पे प्रश्न चिन्न लगा देते हैं और हम लोगों को आउसर नहीं मिल पाता है लड़की है महिला है काम नहीं कर पाई लेकिन आज हम सभी के लिए ये बहुत खुशी का पल है कि हमारे हाँ पर हम लोगों को ये आउसर हमारे देश के प्रधान मंत्री जी ने दिया और देश के प्रधान मंत्री जी के आने के बाद इस देश में बहुत बदला हुआ इसके पहले बहुत प्रधान मंत्री बने लेकिन कभी किसी प्रधान मंत्री नहीं इस बात को नहीं सोचा पिछले दस सालों में अभी तो नौही साल बीता है आपको याद होगा जब बहुत बार हम लोगों के छेतर में जब हम कही बाहर दोरे पर जाते थे तो शाम होती थी तो महिलाएं सडकों पर रहती थी लोटा लेकर जाती थी गाड़ी की लाइट अगर पड़ जाए तो खड़ी हो जाती थी शाम होने का इंदिजार करती थी बहुत बड़ी त्रास दी थी और जब बिटिया बाहर जाती थी माबाप भी चिंतित रहते थे शाम का समय रहता था क्यों जाती थी क्योंकि गरीब ही घर में शौचाले नहीं था शौचाले नहीं होने के कारण जो पीड़ा वो माबाप सहते थे जो वो बेटी सहती थी उस बेटी की पीड़ा को एगर किसी ने देखा और समझा, तो देश के प्रधान मंद्री में समझा और इसकी अहलगर में शौचाले बनवायों। उन्हों ने कहा कि एगर कि सौचाले ना हो ऐसा नहीं होना चाहिए। बिटिया को शाम का इंद जार नहीं करना चाहिए। ऐसी भयानक प्रासिदी से, जिसको केवल हम महसूस कर पाते हैं, उस बात को देश के प्रदान मंतरी ने समझा, अभी गैस आपको बहुत आसानी से मिलता है, ये लोग कहते हैं कि गैस की कीमत बढ़ी, अभी रक्षा बंदन था, 200 रुपिया गैस की कीमत कम हुई, लेकिन आपको लाइं लगाने पड़ती थी, तब जाकर गैस का कनेक्शन मिलता था, गैस मिलती ही नहीं थी, गैस का कनेक्शन मिलता ही नहीं था, तो क्या करते थे तो हम लकडी जलाते थे चूला फूंगते थे और चूला फूंगने में एक बार जब हम चूला फूंगने जाते थे उसके धुए से एक बार में कम से कम 40 सिग्रेट का धुआ हम अपनी छाती में उतारते थे वो महिला अपने बच्चों को खाना बना कर खिलाने के लिए 40 सिग्रेट का दुआए एक बार छाती में उतारती थी और जब 40 साल की होते होते 60 साल की दिखती थी क्योंकि गरीब थी इलाज करा नहीं पाती थी और वो लकरी फूंकते फूंकते उसको बिमारी हो जाती थी इसलिए देश के प्राधान मंतिरी ने कहा कि किसी को चूला नहीं फूंकना पड़े मेरी वो बहन जो 40 साल में बूरी दिखना लगती है वो बहन को इतनी बिमारियां घेर लेती है गरीब है इसलिए वो बिमारी का इलाज नहीं करा पाती है उसके बिमारी का इलाज होना चाहिए गरीबी के कारण वो बिमारी बता नहीं पाती कर नहीं पाती पैसा होता नहीं था इसलिए उन्होंने कहा कि भारत आयुश्मान योजना में पांच लाख रुपए का हमारे प्रधान मंदरी नरेंद्र मोधी जी ने सभी गरीबों के लिए भारत आयोश्मान योचना चला है। कहां से शुरू हुए। मैं ये योचना इसलिए नहीं गिना रही हूँ। इसलिए गिना रही हूँ कि किसी ने गरीबी अगर देखी तो वो गरीबी की बात को उन्होंने समझा इसलिए हमारी बात को उन्होंने पूरा किया। और आज इस बात को मैं कहना चाहती हूँ कि 33% अतारक्षण के बाद हमारी बेने विदान सभा पहुचेंगी। 33 पत्रिशता रक्षिन के बाद हमारी बेहने लोग सबा पहुचेंगी और हमारी बेहनों को एक नया उसर मिलेगा बेहनों हम सब अपने प्रदान मंद्री को धन्यवाद देते हैं आज इसलिए इस समेलन का योजन है मेरे साथ में जोड़दार मैं जब आपको धन्यवाद धन्यवाद धन्यवाद मोधी जी को धन्यवाद देश के प्रदान मंद्री में हम सभी के लिए एक नया सूरज एक नया सबेरा खुला असमान उड़ने के लिए तयार हो जाईए हम सब आरक्षन में ही सही लेकिन हमें मौका मिलेगा यह हम सब के लिए खुशी की बात है इसलिए देश के प्रदान मंद्री जी के लिए एक बार जोड़दार ताली बजाईए ये हमारे अपने प्रधान मंत्री जी के लिए है बंदूँ और बेहनों में आपको एक बात कहना चाहती हूँ पीछे मेरे भाई लोग भी बेठे और जब ये बात में बिना कहे चले जाओ ये आरक्षन हमें देश के प्रधान मंत्री जी ने दिया एक भाई ने दिया कैस सिलेंडर की कीमत जादा हो गई तो उसको कम किया हमारे चोटी चोटी बातों का ध्यान रखा और बहुत सी ऐसी बातों का भी ध्यान रखा जिसको हम बहने आपस में भी चर्चा करने में संकोच करती है देश के प्रधान मंत्री जी ने उसके भी चिंता करी हम लोगों के लिए विवस्थाएं दी आज मेरी हाँ पे बहुत से भाई बैठे हैं मैं अपने सभी पार्शत भाईयों को नेता प्रतिपक्ष सहित उनके पूरी टीम को मेरे पूरे पदा दिकारियों को और पीचे जो मेरे भाई बैठे हैं मैं उन सभी लोगों को बहुत धन्यवाद देती हूं क्योंकि जब बहन आगे चलती है तो भाई पीचे खड़े रहते हैं बिना इनके हमारा चलना संभव नहीं होता है और जब हमारी सफलता होती है तो जितने खुश हम होते हैं हमसे ज़्यादा ये होते हैं इसलिए जब कभी आगे बढ़ें भाईयों को मत भूलिएगा आरक्षण मिला है आगे बढ़िये लेकिन याद रखिये कि एक मजबूत कंदा भाई का भी साथ रहा है और हमेशा रहे मैं इसी बात को कहके आज सभी बेनों को इसकी बहुत बढ़ाई देती हूं बहुत अभी नंदन करती हूं और आपको इस बात के लिए भी शुव कामना देती हूं कि आने वाले समय में जब 36 गड़ विदान सबा का चुनाओ हो तो इस चुनाओ में याद रखिये कि जिसने आपके लिए किया आपको उसके लिए ध्यान रखना है और जिनों ने इस शहर को बरबाद किया उनका भी ध्यान रखना है पुरा पुरा ध्यान रखना भूलना मत कहां का गौरोपत खुदू खाड़ दिया बहुत बुरी हालत है मेरा वो भाई पता नहीं क्या सोचता है मुझे तो समझ में महीं आता है लेकिन दुरुग की हालत बहुत खराब है और दुरुग में जैसी इस्तिती थी दस साल में यहां महापौर रही दस साल भारती जंता पार्टी के महापौर रहे लेकिन अभी का महापौर बिना विधायक के चलता नहीं है और विधायक के बिना नगर निगफा काम नहीं होता है न सड़क है न नाली है न बिजनी है न पानी है ऐसे लोगों को दुबारा नई आने देना है इसलिए ये संकल्प करके भी चाहिएगा धन्यवाद मोदी जी का और जिनको वापस नई लाना है उनके लिए याद रखिएगा भूलिएगा मत मैं आज इस बात को भी आपको इसलिए कहती हूँ कि नारी शक्ती बंदन सम्मेलन में अगर महिला ठान ले तो दुनिया में किसी को भी चुका सकती है ताकत होनी चाहिए और जित होनी चाहिए और अगर जित है तो दुनिया की कोई ताकत हमारे सामने नई टिकती है ये तैबा और जो मिलेगा वो हमारा है और जो हमारा है वो कोई नहीं ले सकता इस सोच के साथ आगे बढ़िये बहुत शुक्त कामनाए धन्यवाद और एक बार फिर से मोदी जी को बहुत धन्यवाद इतना सुनहरा उसर देने के लिए